नमस्कार दोस्तों, भारतीय बाजार में स्कूटरों की डिमांड हमेशा रही है। कम कीमत, लो मेंटेनेंस और बेहतर माइलेज के साथ अपनी उपयोगिता के चलते लोग स्कूटी में खासी दिलचस्पी रखते हैं। अगर आप भी कम बजट में स्कूटर खरीदना चाहते हैं, बेहतर परफॉर्मेंस के साथ TVS scooty Pep plus का वेरिएंट चुन सकते हैं। TVS के इस स्कूटर में 87.8 सीसी का इंजन दिया गया है, जो यह इंजन 5.36 HP का पावर और 6.5 Nm का टार्क जनरेट करता है। BS4 model के मुकाबले पावर 5 HP और टार्क 5.8 Nm ज्यादा है। स्कूटर का वजन पहले ही तरह 95 kg ही रखा गया है। पावर बढ़ाने के अलावा TVS company ने कुछ नए फीचर्स भी जोड़े हैं। यह स्कूटी कुल 7 कलर में उपलब्ध है। इसमें 2 कलर नए आए हैं, कोरल मैट और एक्टा मैट। TVS company का यह स्कूटर अपने कम वजन और छोटे साइज के कारण महिलाओं में काफी फेमस है। TVS की स्कूटी कई वर्षों से अपने सेगमेंट में बेहतरीन प्रदर्शन कर रही है। ये न केवल माइलेज परफॉर्मेंस में बेस्ट है, बल्कि किफायती भी है। कंपनी ने इसे पहली बार साल 2005 में लॉन्च किया था। स्कूटी में ड्रम ब्रेक और ट्यूबलेस टायर्स भी दिए गए हैं। दोस्तों, फ्रंट से इस स्कूटी को देखा जाए तो काफी सुंदर नजर आती है। सामने ही आपको हाइड्रोजन बल्ब युक्त आपको हेडलैम्प मिल जाता है। हेडलैम्प के ठीक नीचे एक छोटी LED light मिल जाती है, जो अच्छी खासी रोशनी प्रदान करती है। और इसी के ठीक नीचे आपको TVS की बैजिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ नंबर प्लेट लगाने का होल्डर मिल जाता है। इसकी बॉडी मजबूत फाइबर की बनी है। यहाँ पर तो ब्लैक कलर देखने को मिल रहा है, लेकिन अन्य गाड़ियों में कई सारे कलर देखने को मिल जाएंगे। इस स्कूटी में बेहतरीन इंडिकेटर देखने को मिल जाता है, जिसमें हाइड्रोजन बल्ब लग रखा है। इस स्कूटी में आपको बीच में काफी स्पेस देखने को मिल जाता है। यहाँ आप घरेलू कोई भी सामान रख सकते हैं। यहाँ साइड में आपको स्कूटी पेप प्लस का स्टिकर देखने को मिल जाता है। नीचे की तरफ साइड स्टैंड मिल जाएगा, जिसमें अलार्म इंडिकेट करता है। इसकी सस्पेंशन की बात करें तो front suspension telescopic, rear suspension coil spring है। इसका आगे का और पीछे का टायर 3.10 का मिल जाता है। बैक साइड पीछे की तरफ आपको बड़े साइज में टेल लैम्प देखने को मिल जाते हैं। इसमें आपका इंडिकेटर भी कंबाइन किया गया है। यहाँ नीचे की साइड में नंबर प्लेट होल्डर दे रखा है। का साइलेंसर काफी मजबूत और खूबसूरत है। इसमें क्रोम का प्रयोग किया गया है। हैंडलबार में दो साइड शीशा आपको TVS company की तरफ से लगा हुआ मिल जाता है। स्पीडोमीटर की बात करें तो यहाँ पर आपको हर तरह की इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। इस स्कूटी की सारे स्विच अच्छे और क्वालिटी में रख रखे हैं। यहाँ अपर और डीपर का स्विच मिल जाता है। यहाँ गाड़ी स्टार्ट करने के लिए सेल्फ स्टार्ट स्विच दिया गया है। यहीं बगल में इंडिकेटर का स्विच दे रखा है।
एक्सीलेटर काफी स्मूथ और लाइटली है। यहाँ पर आपको गाड़ी ऑन करने का और लॉक करने की चाबी होल्डर मिल जाती है। यहाँ मोबाइल चार्जर सॉकेट देखने को मिल जाएगा। इसमें आप डाटा केबल लगाकर इजीली मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। यहाँ सामान रखने के लिए एक छोटा स्पेस दिया गया है, इसमें आप थोड़ा बहुत सामान रख सकते हैं। तो इस गाड़ी की माइलेज की बात करें तो आपको यह 50 से 55 किमी प्रति लीटर की माइलेज दे देती है। इसमें BS6 मानकों पर आधारित 87.8 cc single cylinder 4 stroke air cooled engine लगाया गया है। इस इंजन में CVT gear box का ऑप्शन मिलता है। 6500 RPM पर 5 bhp की पावर और 4000 RPM पर 5.8 Nm का पिक टार्क जनरेट करता है। इस स्कूटी में फ्यूल कैपेसिटी 4 लीटर है। इस स्कूटी की लंबाई की बात करें तो 1735 mm और चौड़ाई 590 mm, ऊंचाई 1065 mm, व्हील बेस 1230 mm और वजन 95 kg आपको इस स्कूटी में देखने को मिल जाता है। दोस्तों, इस स्कूटी की एक्स शोरूम प्राइस 56,000 से 58,754 रुपए तक आपको TVS showroom पर मिल जाएगा। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले किसी अन्य गाड़ी के रिव्यू वीडियो के साथ। आप सभी को सादर नमस्कार। जय हिंद।